में खुशी है कि देश के हर कौने में जहां भी G20 की समीट हो रही है मिलेट से बने पोश्टिक और स्वाजिस्ट वेंजन उसमें शामिल होते हैं यहां बाजार से बनी खिशडी, पोहा, खीर और रोटी के साथ ही रागी से बने पाइसम, पूडी और डोसा जैसे वेंजन भी परोशे जाते हैं G20 के सभी वेंजूज पर मिलेट एक्जिबिशन में मिलेट से बनी हेल ड्रिंग, सीरियल्स और नूडर्स को सोकेश किया गया दुनिया भर में इंडियन मीशन्स भी इनकी लोगपृता बढ़ाने के लिए भरपूर प्यास कर रहे हैं आप कल्पना कर सकते हैं कि देश का ये प्रयास और दुनिया में बढ़ने वाली मिलेट की डिमान हमारे छोटे किसानों को कितनी ताकत देने वाली हैं मुझे देखकर भी अच्छा लगता है कि आज जीतने तरह की नई नई चीजें मिलेट से बनने लगी हैं वो यूआ पीडी को भी उतनी ही पसंद आ रही है इंटरनेशनल येर ओफ मिलेट की ऐसे शांदार सुरूआत के लिए और उसको लगातार आगे बढ़ाने के लिए मैं मन की बात के सुरताओं को भी बढ़ाई देता हूँ मेरे प्यारे देश स्वाशियों जब आपसे कोई टूरिस्ट हब गोवा की बात करता है तो आपके मन में क्या खयाल आता है स्वाबाविक है गोवा का नाम आते ही सबसे पहले यहां की खुबसुरत कोश्ट लाइन बीचीज और पसंदिदा खान पान की बाते ध्यान में आने लगती है लेकिन गोवा में इस महिने कुछ ऐसा हुआ जो बहुत सुर्खियों में है आज मन की बात में मैं इसे आप सब के साथ साजा करना चाहता हूँ गोवा में हुआ यह इवेंट है परफल फेश्ट इस फेश्ट को 6-8 जनवरी तक पंजी में आहुचित किया गया दिव्यांग जनों के कल्यान को लेकर यह अपने आप में एक अनूठा प्रयास था परफल फेश्ट कितना बड़ा मौका था इसका अंदाजा आप सभी इस बात से लगा सकते हैं कि 50,000 से भी जादा हमारे भाईबेन इसमें शामिल हुए